मतलग इतनी कॉन द्यूटी में घंटी बंद रहे हैं देखो यह गंटी घंटी इधर आप देख सकते हो इतनी घंटिया बंद रहे हैं कि पूरा गिर गया है इतनी इसमें से वेट इतना वजन आ गया था इसके लो दोस्तों आज मैं आप लोगों को एक ऐसी मंदिर दिखाने जा रहा हूं कि आप उस मंदिर के मानिता इतनी हो है कि सिर्फ एक घंटी बंदने से मंदिर में सारी मनोकामना पूरी हो जाती है यह चीज मैंने मुझे भी यकिन नहीं हो रहा था बट मैंने इस अपने आपको खुद आजमाई है मेरी भाई मुझे बीमारी थी वह बहुत इलाज करा है मैं सही नहीं बहुत में इस मंदिर में आया तो भाई ऐसी मानता मांगी तो सही होगी आज में आप लोगों के साथ एक शेर की जाए वह मंदिर में आ रखाओं कि यह यूपी में है लंभुआ ठीक है मैं आपको मंदिर दिखाता हूं अब इत मेरे पीछे आप अब देख सकते हैं मतलब कि मंदिर कि इतनी मानता है कि मतलब जैसे कि आपको बीमारी है कोई भाई मनत चाहते हो तो वाओ भाई यहां पर मनत मांगो और फिर आपकी मनत पूरी हो जाए तो और यह घंटी बांद जैसे बंदरी है मैं आप लोगो दिखाता हूं कितनी कि इस पूर्ण सब्सक्राइब के सब्सक्राइब कर दो हुआ जैसे कि अधिक है कि मतलब यतनी कॉंड़ इस गंटी बंद रही है अधिक है इधर आप देख सकते हो इतनी घंटिया बन दिए कि पूरा गिर गया है इतनी इसमें से वेट इतना वजन आ गया था इसके यह देखिए और यह हमारी मातारानी तो दोस्ता आप लग दर्शन कर लिजिए बाकी फिर भाई देखो कि मतलब क्या मिलते हैं फिर हम मिलते भाई फिर नेक्स्ट वीडियों में तब तक लिए मरस्मातारानी के दर्शन कर लिए थीक है आप सब भी कर लिए भाई देख लिए तो भगवान से दुगा करूंगा भाई आप लोग भी जब भी यज़र आई यूपी दोस्तों अजिस मंदरे में आया हूं पापरधाम मरी माई वहां के सारे भाई बैठे सारे मंदरे के सारे कार करता हैं आप लोग देख लि कि यहां पर दोस्तों से वंख सारे मंदरे के सारे कार करता है और मतलब मंदिर में आके मैं दिल खुष हो जाता है यहां फिला फेसे दोस्तों फिर मिलते हैं फिर नेक्स्टी वीडियों में तब तक ये भाई और फ़ाइं प्लॉट थ frightened